एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल gostudy चैनल के अंदर। जैसा कि दोस्तों आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं SSC CHSL pre exam 2022 की 9 मार्च 2023 की चौथी शिफ्ट को। जैसा कि आप सभी को पता है कि पहली, दूसरी, तीसरी शिफ्ट के मैथ के 25-25 क्वेश्चंस को हम बेस्ट अप्रोच के साथ डिस्कस कर चुके हैं अपनी प्रीवियस वीडियोस के अंदर। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं चौथी शिफ्ट के मैथ के 25 क्वेश्चंस को बेस्ट अप्रोच के साथ। मेरे सभी प्यारे साथियों, इसी तरीके से लगातार आपको सारे सेट जो है आपके चैनल पे मिलते रहेंगे, लेकिन आप सभी के सपोर्ट की जरूरत है। जैसे आपने पहली और दूसरी तीसरी वीडियो को सपोर्ट किया, उसी तरीके से इस वीडियो को भी आप सभी लोगों को सपोर्ट की जरूरत है। जो लोग चैनल पर एंटर हो चुके हैं उन सभी से निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दिया करिए, क्योंकि आप लोगों के सपोर्ट से एक मोटिवेशन मिलती है अगली वीडियो अच्छी बनाने की। ओके, तो इसी तरीके से आप सभी को वीडियोस मिलती रहेंगी। और आप सभी को एक चीज बताना चाहूंगा, जो अभी राइटिंग का कंटेंट का इशू है, क्योंकि राइटिंग कंटेंट का इशू इसलिए है क्योंकि अभी मेरे पास जो राइटिंग पैड है वो छोटे साइज का, मैं हर एक आपको वीडियो में बताता हूं, तो उस चीज को आप लोग थोड़ा मैनेज करिएगा, सिर्फ मेथड को सीखिएगा, क्वेश्चन कितना ईजी बनाया जा सकता है उस चीज को सीखने की कोशिश करिएगा। ओके, और जिन बच्चों को पीडीएफ चाहिए वो सभी लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है टेलीग्राम का, वहां से आप सभी लोग जुड़ जाओ, आपको रोज की रोज वहां पर पीडीएफ मिल जाएगी। ओके, चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। आपको ये जो मेरा फेस दिखाई दे रहा है अब यहाँ के बाद खत्म हो जाएगा, लास्ट में आपको फेस दिखाई देगा, क्योंकि आप सभी को पता है दो तीन वीडियोस के अंदर जो है क्या हुआ है कि जो क्वेश्चन जब मैं लिखा रहा होता हूँ, क्वेश्चन करवा रहा होता हूँ, तो उसके पीछे क्वेश्चन छिप जाता है, इसलिए मैं जो है अपने फेस को जो है वो हाइड कर रहा हूं। अब आपको ये फेस जो है वो लास्ट में दिखाई देगा। ओके, चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चंस के साथ।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। ये क्वेश्चन कहता है कि एक घन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल तीन सौ चौरासी सेंटीमीटर है, तो घन का आयतन क्या है। देखिए अगर आपको पता होगा कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल क्यूब का कितना होता है, क्यूब का अगर घन का जो है वो कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल की बात करेंगे तो सिक्स ए स्क्वायर होता है ना, ये बात आपको पता है। तो इसके बराबर हम कर देंगे हम थ्री एट्टी फोर को। ओके, अगर हम इसको छः से काटेंगे तो ए स्क्वायर बराबर कितना आ जाएगा, ए छचरंग छत्तीस और छः चौक चौबीस। ओके, तो ए बराबर हमारी जो भुजा निकल के आ जाएगी वो कितनी निकल के आ जाएगी, आठ हमारी भुजा निकल के आ जाएगी। ओके, ये बात यहाँ से क्लियर हो गई। अब अगर हम क्यूब के आयतन की बात करें तो आयतन कितना होता है, ए क्यूब होता है। ओके, ए क्यूब होता है, तो अठहठ चौंसठ और चौंसठ अठे पाँच सौ बारह आपका जो हो जाएगा पाँच सौ बारह आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। A is the right answer of this question. सबसे पहले आपको पृष्ठीय क्षेत्रफल से भुजा निकालनी थी और भुजा का क्यूब कर देना था, वही आपका आंसर हो जाता। ओके, चलो अगला क्वेश्चन देखो। एक त्रिभुज पी क्यू आर एक समकोण त्रिभुज है जिसमें क्यू 90 डिग्री है, पी क्यू पांच है और क्यू आर बारह है, तो आपको कॉट, कॉट पी और टेन are का मान बताना है। बिल्कुल देसी तरीके से आपको बताएंगे, ठीक है, और आपको ये क्वेश्चन बिल्कुल समझ आएगा। चलिए सबसे पहले एक राइट एंगल ट्रायंगल लेते हैं।
ओके, और इसको हम डिनोट कर देते हैं पी, ठीक है, ये हो जाएगा क्यू और ये आपका हो जाएगा आर। ओके, और इसमें कहा गया है कि ये आपका क्यू जो है वो 90 डिग्री है, उसके बाद आपका पी क्यू 5 दे रखा है, ठीक है, और क्यू आर आपका 12 दे रखा है, तो पाँच बारह, पाँच बारह तेरह है ना, पाँच बारह तेरह ये हो जाएगा आपका ट्रिपलेट के माध्यम से पाँच बारह तेरह हो जाएगा। ट्रिपलेट इसीलिए कहता हूँ आपको पता होने चाहिए, क्योंकि ट्रिपलेट के माध्यम से आप क्वेश्चंस को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। ओके, अब देखिए सबसे पहले आप देसी फॉर्मूला लाल बटे कक्का लगा लो। ओके, लाल बटे कक्का लगा लो। तो यहाँ पर कॉट पूछा गया, कॉट जो है साइन कॉस टेन, आधार बटे लंब, इसका उल्टा टेन का उल्टा हो जाएगा तो आधार बटे लंब, आधार हमारा कौन सा लेना है, कॉट पी का आधार कौन सा लेना है, पाँच, ठीक है, पाँच, और लंब क्या लेना है, पाँच बटे बारह। ओके, माइनस टेन आर, तो हमने टेन आर ये वाली लेना है एंगल are, और इसका क्या होता है लंब बटे आधार, लंब कितना हो जाएगा पाँच हो जाएगा, ठीक है, और आधार कितना हो जाएगा बारह हो जाएगा, तो माइनस प्लस कट जाएगा, आपका आंसर कितना आ जाएगा जीरो, और इसका राइट आंसर जीरो होगा। ठीक है, ये आपका माइनस प्लस से क्या हो जाएगा, ये आपका कट जाएगा। ओके, चलो अगला क्वेश्चन देखो क्या कहता है। अगला क्वेश्चन कहता है कि मोहित और रोहित को एक कार्य के चवालीस सौ रुपए, चवालीस सौ रुपए में करते हैं। ठीक है, रोहित और मोहित जो है एक कार्य को चवालीस सौ रुपए में करते हैं। मोहित अकेले उस कार्य को दस दिनों में कर सकता है और रोहित अकेले उसी कार्य को पंद्रह दिन में कर सकता है। ठीक है, यदि वे एक साथ कार्य करते हैं तो उन्हें प्राप्त होने वाली राशि में अंतर क्या है। ठीक है, अंतर की बात करेंगे तो सबसे पहले हम बात करेंगे मोहित की। मोहित इसे कितने दिनों में करता है, मोहित इसे दस दिनों में करता है, और अगर रोहित की बात करेंगे तो रोहित इसे कितने दिनों में करता है, रोहित इसे पंद्रह दिनों में करता है। ओके, और अगर हम इनके एलसीएम की बात करेंगे तो एलसीएम इनका तीस निकल के आ जाएगा। ओके, और अगर इनकी इफिशियंसी की बात करेंगे तो दस या तीस, मोहित की तीन निकल के आ गई और रोहित की दो निकल के आ गई। और इसी इफिशियंसी के बराबर हम पैसे को करते हैं, क्योंकि जो पैसा है वो इफिशियंसी के बराबर बांटते हैं, तो तीन दो पाँच, पाँच रेशियो बराबर हमारे पास कितना दे रखा है, चवालीस सौ दे रखा है। ओके, तो एक रेशियो बराबर हमारा कितना हो जाएगा, पनवर्ट चालीस, आठ सौ अस्सी हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ पर आपका मोहित और रोहित का डिफरेंस कितना दे रखा है, एक रेशियो ही तो दे रखा है, तो एक रेशियो बराबर 880 है, तो इनका डिफरेंस भी 880 हो जाएगा। क्लियर है? अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। अगला क्वेश्चन कहता है कि एक वस्तु को 10% हानि पर बेचा जाता है, यदि इसके क्रय मूल्य में पांच रुपए की कमी की जाती है और विक्रय मूल्य में आठ रुपए की वृद्धि की जाती है तो इस पर 10% का लाभ अर्जित किया जाता है, तो वस्तु का वास्तविक विक्रय मूल्य क्या होगा। देखिए इस क्वेश्चन को कराने के बहुत लोगों के अपने अपने मेथड हैं, लेकिन जो मैं आपको अप्रोच और मेथड बता रहा हूं वो सबसे शॉर्ट है और सबसे बेस्ट है। ओके, चलिए सबसे पहले 10% हानि का मतलब क्या होता है, 10 से 9 होता है, ये बात आपको पता है ना, 10 से 9 होता है। अब देखिए इसमें एक टर्म पढ़ लो, ये जो है आपका सीपी हो जाएगा और ये आपका एसपी हो जाएगा। ठीक है, और अगर बात करेंगे इस सवाल के अंदर कहा गया है कि हमने क्रय मूल्य में पांच रुपए की कमी की है, तो हमने यहां पर क्या किया, पांच रुपए की कमी कर दी और विक्रय मूल्य में हमने आठ रुपए की वृद्धि कर दी। ओके, और ओवरऑल यहां पर आपको क्या देखने को मिला है, दस प्रतिशत का लाभ, दस से ग्यारह।
ये बात क्लियर हो गई। अब देखिए क्रॉस मल्टीप्लाई करने पर 11 धाम 110 और 10 नवा नब्बे, 110 और 90 का डिफरेंस आपका कितना हो जाएगा, आपका 20 आ जाएगा। ओके, उसके बाद अगर ग्यारह पचे पचपन, यहाँ पर ग्यारह पचे पचपन करेंगे और दस अठे अस्सी करेंगे तो इनका योग कितना आ जाएगा, 135। ओके, तो 20 रेशियो बराबर कितना हो जाएगा, 135 हो जाएगा। अगर हम एक रेशियो का मान निकालेंगे तो सबसे पहले पाँच चक्कू बीस, ठीक है, पाँच दूनी दस और पाँच सत्ते पैंतीस। अगर एक रेशियो का मान निकालेंगे तो सत्ताईस बटे चार आपका एक रेशियो का मान निकल के आ जाएगा। हमसे पूछा है वास्तविक विक्रय मूल्य, तो ऑलवेज याद रखना वास्तविक विक्रय मूल्य जो होगा वही ये हमारा पहला वाला होगा। ओके, तो नौ रेशियो के बराबर कर दे, अगर इसको हम गुणा कर दे, एक रेशियो का मान आपका सत्ताईस बटे चार है, नौ रेशियो का मान आपका कितना हो जाएगा, नौ सौ तिरसठ, ठीक है, कैरी आया छः, नौ दूनी अठारह, ठीक है, अठारह, तो दो सौ तैंतालीस यहाँ पर आपका बिल्कुल आ जाएगा और बटे चार। ओके, आगे फर्दर इसको सॉल्व करें तो कितना हो जाएगा, चार छः चौबीस साठ, ठीक है, बचेगा तीन, दशमलव लगाया बन गया तीस, चार सत्ते अट्ठाईस बचा दो, चार पंचे बीस, तो साठ पॉइंट पचहत्तर आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, जो कि डी ऑप्शन में आपको नजर आ रहा है। ठीक है, देखिए जितनी आपकी स्पीड कैलकुलेशन की होगी उतनी जल्दी आप इन क्वेश्चंस को कर सकते हैं। मैं आपको जो टाइम ले रहा हूं वो कैलकुलेशन में ले रहा हूं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे हमारे साथ नए जुड़ते हैं, उनकी कैलकुलेशन भी वीक होती है। ठीक है, अगर आपकी कैलकुलेशन बहुत अच्छी है तो आप सिर्फ मेथड सीखो कि क्या अप्रोच लग रही है, क्या मेथड लगाया जा रहा है इस क्वेश्चन के ऊपर, बस उसके बाद कैलकुलेशन आप अपने तरीके से फास्ट करके देखो, क्वेश्चन बहुत ही जल्दी होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कहता है कि नीचे दिया गया दंड आलेख छह कंपनियों के रेफ्रिजरेटर के उत्पादन को दर्शाता है। यहाँ पर ए द्वारा रेफ्रिजरेटर का उत्पादन, ई द्वारा रेफ्रिजरेटर के उत्पादन का कितना प्रतिशत है, ए हमारा 300 है। ओके, 300, ये जो 300 है ई का 60 का कितना प्रतिशत है। अब अगर हम परसेंट ना लगाने से पहले इसका रेशियो निकालें, चलिए परसेंट लगा लेते हैं, बहुत सारे बच्चों को जो है दिक्कत होती है रेशियो में, तो अगर इसको काटे 60 तो ये हमारा कितना निकल के आ जाएगा, ये हमारा 500% जो है वो निकल के आ जाएगा। ओके, कितना निकल के आ जाएगा, 500% इसका बिल्कुल डायरेक्टली सही जवाब हो जाएगा। कैसे देखिए, इसको अभी भी अगर आपको काटना नहीं आया तो जीरो से अगर हम जीरो काटेंगे, ठीक है, और छह पंचे तीस और सौ पाँच सौ आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, नीचे दिया गया दंड आलेख छह कंपनियों द्वारा रेफ्रिजरेटर के उत्पादन को दर्शाता है। ठीक है, आपको बताना क्या है इसमें, अच्छा इसका आंसर यहाँ पर है, ओके आंसर आपका 500% है, वही क्वेश्चन है, पीछे जो है वो आंसर नहीं दिया हुआ था, यहाँ पर आपका ऑप्शन आंसर दे रखा है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन कहता है कि sine B minus cos A बराबर जीरो है तो ए प्लस बी का मान क्या हो जाएगा। देखिए आप सभी को पता है, एक आइडेंटिटी आपने पढ़ी होगी, साइन ए बराबर कॉस बी कब होता है? जब ए प्लस बी हमारा कितना होता है? 90 डिग्री होता है, ठीक है, कितना होता है? 90 डिग्री होता है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? 90 डिग्री इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ओके, चलो आइडेंटिटी बेस एक सिंपल सा जस्ट सेकंड में, मैं कह रहा हूँ तीन सेकंड भी नहीं लगेगा इस क्वेश्चन को करने में, आप दो सेकंड में कर लेंगे, है ना। चलो अगला ये बोर्ड मास का क्वेश्चन है। बोर्ड मास का क्वेश्चन आप सभी को पता है, मैं आपको किसमें देता हूँ? होमवर्क में देता हूँ। अगर नहीं सॉल्व होता है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बता दो, मैं आपको अगली क्लास में इसे सॉल्व करवा दूंगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन कहता है कि नौ क्रमगत विषम संख्याओं का औसत सत्ताईस है, ठीक है, और नौ विषम संख्या को पिछली और अगली संख्या में शामिल किया जाता है तो नया औसत क्या हो जाएगा। देखिए अगर नौ विषम संख्याओं का एवरेज ट्वेंटी सेवन है और इधर आप नौ संख्याओं को जोड़ रहे हो, ठीक है, और फिर आगे भी आप नौ संख्याओं को जोड़ रहे हो तो एवरेज पे कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि इधर आपका जितना माइनस सपोज सपोज करो दो होगा हर एक नंबर में, तो इधर आपका प्लस हर एक नंबर में दो होगा, तो एवरेज में कोई फर्क नहीं होगा, माइनस प्लस आपका कट जाएगा, एवरेज आपका तब भी आपका सत्ताईस ही रहेगा, तो राइट आंसर आपका सत्ताईस हो जाएगा, ठीक है। आप इसके डीप में जाने की कोशिश मत करिएगा, जो मैंने आपको मेथड और अप्रोच बताई इसी चीज को फॉलो करिएगा, आप इस क्वेश्चन को चंद सेकंड में कर लेंगे। अगर आप में डीप में जाने की कोशिश करेंगे इसके अंदर क्या होता क्यों होता है तो आपको बहुत ज्यादा समय लगेगा, ठीक है। सिर्फ आपको इतना पता होना चाहिए कि जब भी ऑड या इवन की बात आए और एक नंबर दिया हो, उसका एवरेज दिया हो, उतने ही नंबर पीछे जोड़े जाते हैं और उतने ही नंबर आगे जोड़े जाते हैं, तो उसका एवरेज कभी चेंज नहीं होता है। ओके, चलो अगला क्वेश्चन देखो। अगला क्वेश्चन कहता है नीचे दी गई तालिका में पांच वर्षों में दो कंपनियों की बिक्री को दर्शाता है। यहां पर बोला है कि एल वन, एल वन जो है ए बी की कुल बिक्री के बीच का अंतर है, तो हम सबसे पहले एल वन निकालेंगे। एल वन क्या है? इन दोनों को जोड़ने के बाद ही उसका अंतर, कभी भी आप डायरेक्ट यहां से अंतर नहीं निकालेंगे, क्योंकि अगर आप यहां से अंतर निकालेंगे तो वो क्वेश्चन गलत हो जाता है, चाहे आप इसको सॉल्व करके कोशिश कर लेना, ठीक है। आपको पूरा कैलकुलेट ही करना पड़ेगा, तभी आपको उसका डिफरेंस निकालना पड़ेगा। ये गलती बहुत सारे बच्चे करते हैं कि डायरेक्ट ग्यारह सौ पचास में से तीन सौ पचास डिफरेंस निकाल के उसको जोड़ते हैं, ऐसा कभी मत करना, गलती हो जाती है। ओके, चलिए इसको कैलकुलेट करते हैं। जैसा कि मैंने आपको तरीका बताया कैलकुलेट करने का, साढ़े तीन सौ में अगर पचास ले लिया चार सौ हो गया, पाँच चार नौ सौ, नौ सात सोलह सौ, सोलह सौ पचास आपका हो गया, और यहाँ से पचास लिया अट्ठारह सौ हो गया, अठारह आठ छः चौदह चौबीस और चौबीस, एक मिनट दोबारा जोड़ लेते हैं, ठीक है। तीन सौ पचास में पचास लिया चार सौ हो गया, पाँच चार नौ सौ हो गया, नौ सात सोलह सौ हो गया, सोलह सौ और सोलह सौ पचास हो गया, और यहाँ से पचास लिया सत्रह सौ, सात सात छः तेरह तेईस सौ, तेईस चार सत्ताईस, सत्ताईस सौ पचास यहाँ पर आपका हो गया। ओके, ठीक है। उसके बाद ग्यारह सौ पचास में यहाँ से पचास लिया तो ये बारह सौ हो गया, बारह आठ दो हज़ार हो गया, दो हज़ार नौ सौ उनतीस, उनतीस सौ पचास हो गया, यहाँ से पचास लिया तीन हज़ार हो गया, तीन हज़ार तीन सौ तैंतीस हो गया, तैंतीस दो पैंतीस, पैंतीस सौ पचास। अब इसमें पैंतीस सौ पचास में से माइनस कर देंगे तो आपका कितना आ जाएगा, जीरो जीरो आठ सात पंद्रह आठ सौ। तो एल वन हमारा कितना निकल के आ गया, एल वन हमारा आठ सौ निकल के आ गया। ओके, अब इसको हम मिटा देते हैं।
अब हम एल टू निकाल लेते हैं। एल टू में क्या कहा गया है, एल टू को देखिए क्या कहा गया है। एल टू में कहा गया है कि ए की बिक्री, ए की औसत बिक्री, ए की कितनी निकाली थी हमने, सत्ताईस सौ पचास निकाली थी ना। सत्ताईस सौ पचास को अगर हम पाँच से डिवाइड कर देंगे तो पचम पच्चीस और पचम पच्चीस जीरो, पचपन सौ आ गया आपका, पाँच सौ पचास अरे आ गया आपका ना एल टू। अब यहाँ पर आपका क्या पूछा गया है, आपसे एल वन और एल टू का जो है वो रेशो पूछा गया है, ठीक है। इसका एल वन और एल टू का रेशो पूछा गया, तो एल वन हमारा आठ सौ है, अनुपात आपका हो जाएगा यहाँ पर पचपन सौ। तो ये आपका जो हो जाएगा सोलह रेशो आपका ग्यारह आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। काट लेना भाई, कैलकुलेशन आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। सोलह ग्यारह रेशो आपका आंसर आ जाएगा, ये रहा आपका सी बिल्कुल सही जवाब। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। एक विद्यालय में लड़कियों और लड़कों का औसत भार जो है वो कितना है, तीस किलोग्राम है, ठीक है, और छत्तीस किलोग्राम। यदि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या की दो गुनी है, यदि गर्ल्स की संख्या जो है वो बॉयज की संख्या से दो गुनी है, ठीक है। अब यहाँ पर लड़कियों का औसत कितना है, गर्ल्स का जो औसत है वो तीस है, ओके, और बॉयज का कितना है, छत्तीस है। देखिए कंपैरिजन मेथड में आप सभी को मैंने बताया कि हम बेस मान लेते हैं, हमने बेस मान लिया तीस, ठीक है। ये तीस से कितना अधिक है, प्लस का छः। अब ये जो छः अधिक है ना उतने नंबर से गुणा होता है, यहाँ पर एक है ना तो छः एक कम छः, तो आपका छः आ गया, ठीक है। अब ये कितने में बटेगा, ये आपका बटेगा दो एक तीन में, ठीक है। तो ये हमारा कितना निकल के आएगा, प्लस का दो निकल के आएगा। यही तो पूरे पूरे एवरेज में जाता है, तो हम यहाँ पर आपको दो में जोड़ देंगे, टोटल आपका जो है वो बत्तीस एवरेज निकल के आ जाएगा आंसर, थर्टी टू इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ओके, तो कंपैरिजन बेस्ड क्वेश्चन हर एक शिफ्ट में दो से तीन मिलते हैं आपको देखने को, इसीलिए कहता हूं कि ये जो कंपैरिजन बेस्ड मेथड है, अगर आपको नहीं समझ आता मुझे कमेंट बॉक्स में आकर बताओ, मैं डिटेल में इसको समझाऊंगा आखिर किस सिचुएशन में कब क्या किया जाता है। ओके, लेकिन फिलहाल मैं क्वेश्चन में बिल्कुल क्लियर करते चल रहा हूं, I hope आपको ये बिल्कुल क्लियर होता जा रहा होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, टेन आठ बटे पंद्रह, जब भी थीटा से थीटा का मान पूछा जाएगा आप सीधे अपना देसी फार्मूला लाल बटे कक्का लगा लो। ये देसी बच्चों के लिए, अदरवाइज बच्चों को तो पता ही होता है कि टेन क्या होता है और कॉस क्या होता है, ठीक है। तो हमारा पंद्रह बटे जो आठ है वो आपका क्या है, यहाँ देखिए लंब बटे आधार है, ये हमारा लंब है और ये आधार है, लंब बटे आधार। हमारा कर्ण क्या हो जाएगा, कर्ण हो जाएगा आठ पंद्रह सत्रह, डायरेक्ट ट्रिपलेट आपको पता होगा तो आप बता देंगे आठ पंद्रह सत्रह हो जाएगा, ठीक है। अब साइन थीटा, साइन क्या है, लंब बटे कर्ण, लंब हमारे पास पंद्रह है और कर्ण कितना है हमारे पास सत्रह है, प्लस उसके बाद कॉस, आधार बटे कर्ण, आधार कितना है हमारे पास आठ है और कर्ण कितना है सत्रह, तो इसका जो आंसर आ जाएगा पंद्रह आठ तेईस, तेईस बटे सत्रह इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, जो कि आपका सी ऑप्शन में दे रखा है। क्लियर है ना भाई? क्लियर है तो लाइक कर दो वीडियो को और ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दिया करो भाई। इसी तरीके से हर रोज आपको मैं एक सेट करवाता रहता हूं बेहतरीन आपकी अप्रोच के साथ।
चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, एक राशि को दो वर्ष के चक्रवृद्धि ब्याज पर संयोजित इकतालीस सौ अस्सी रुपए है, तो ब्याज की दर बीस प्रतिशत वार्षिक है, तो राशि कितनी हो जाएगी। जैसा कि मैंने आपको बताया, जब भी रेट आपकी दस परसेंट दे रखी हो तो दो साल का कंपाउंड कितना हो जाता है, कंपाउंड इंटरेस्ट हो जाता है इक्कीस परसेंट दो साल का, ठीक है, ये दो साल की बात हो रही है। अगर आपकी रेट बीस परसेंट दे रखी हो तो कंपाउंड इंटरेस्ट कितना हो जाता है, फोर्टी फोर परसेंट। ओके, ये बात मैंने आपको क्लासेस में पढ़ाई है, कैसे होता है ये भी बताया है, तो आपको बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अगर ये आपका 20 परसेंट दो साल का कंपाउंड इंटरेस्ट 44 परसेंट हो जाता है, ठीक है, तो इसके बराबर हम कर देंगे इकतालीस सौ अस्सी को। ओके, अगर हम एक परसेंट का मान निकालेंगे, एक परसेंट का मान निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, इकतालीस सौ अस्सी, ठीक है, अपॉन फोर्टी फोर। और हमने निकालना है हंड्रेड परसेंट, क्योंकि हमें तो राशि निकालनी है ना, तो वो राशि तो हंड्रेड परसेंट होती है। अब देखिए अगर हम इसको काटेंगे तो ग्यारह चकू चवालीस, ठीक है, और ग्यारह तीन तैतीस, बचा आठ, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी। ओके, अगर हम आगे इसको काटेंगे, चार जो है ये पच्चीस बार जाएगा, ठीक है, पच्चीस अगर हम इसको आगे सॉल्व करें, पच्चीस का जीरो से गुणा करेंगे जीरो आ जाएगा, पच्चीस अट्ठे दो सौ का जीरो, कैरी आया बीस, पच्चीस तीन पचहत्तर और बीस कितना हो जाएगा नाइन्टी फाइव, आपका नाइन्टी फाइव बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, जो कि सी ऑप्शन में दे रखा है। क्लियर है? आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है कि जीवा एक्स वाई द्वारा वृत्त के केंद्र पर आंतरिक कोण 180 डिग्री है, ठीक है, इस वृत्त की त्रिज्या 14 सेमी है, तो जीवा एक्स वाई की लंबाई कितनी हो जाएगी। जैसा कि मैंने हमेशा आपको क्या बताया है कि ये आपका रहा एक वृत्त, ठीक है, इसमें जो है वो एक रहा आपका केंद्र, कहाँ पर केंद्र, ये आपका केंद्र है। केंद्र पर 180 का जो है कोण आंतरित है, 180 कोण जब आंतरित होता है एक सीधी रेखा होती है, है ना, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, एक सीधी रेखा का कोण आंतरित कर देंगे आपके सेंटर से। ओके, ये बात क्लियर हो गई। अब यहाँ पर एक्स वाई ये हमने डिनोट कर दिया, ये क्या है, एक्स वाई है। ओके, ये आपका एक्स वाई। आपकी त्रिज्या कितनी दे रखी है क्वेश्चन के अंदर, चौदह दे रखी है, तो चौदह चौदह आपका कितना हो जाएगा, अट्ठाईस। तो अट्ठाईस सेंटीमीटर जो है वो आपकी एक्स वाई की लंबाई हो जाएगी। कुछ अप्रोच मत लगाओ, ज्यादा क्वेश्चन के अंदर घुसने की कोशिश मत करो, जितना क्वेश्चन कहता है ना उतना क्वेश्चन किया करो। फालतू सोचोगे, फालतू में अपना टाइम वेस्ट करोगे, पेपर के अंदर आप अपना टाइम वेस्ट ही करते रहोगे। ओके, चलो अगला क्वेश्चन देखो। अगला क्वेश्चन कहता है कि त्रिभुज एक्स वाई जेड में वाई नब्बे डिग्री है, वाई एन एक्स वाई एन जो है वो एक्स जेड पर लंब है। यदि एक्स वाई बराबर तीस है और एक्स जेड बराबर चौंतीस है तो वाई एन का मान बताओ। चलिए तो यहाँ पर भी देखिए ट्रिपलेट का काम आएगा, याद रखिए यहाँ पर भी ट्रिपलेट का काम आने वाला है, ठीक है, इसलिए कहता हूँ ट्रिपलेट भाई बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पता होने चाहिए। चलिए सबसे पहले एक ट्रायंगल बनाते हैं एक्स वाई जेड। ओके, इसको ऊपर लेते हैं थोड़ा सा, पूरे पोर्शन को हम इंग्लिश को जो है वो गायब कर देते हैं। आई होप आपने पढ़ लिया होगा तो आपको अब दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। चलिए तो हम इसको डिनोट करते हैं एक्स वाई सॉरी वाई और जेड से। ओके, अब इसमें बोला गया है कि आई थिंक ये right angle triangle, okay sorry right angle triangle है, इसको डिलीट करते हैं। राइट एंगल ट्रायंगल है, मैंने सिंपल ले लिया। चलिए हम लेते हैं एक राइट एंगल ट्रायंगल। अब इसको हम डिनोट कर देते हैं एक्स वाई जेड से, ठीक है। और ये हमारा जो है वाई है 90 डिग्री। अब 90 डिग्री से इसने बोला है कि एक जो है आपका क्या जाता है, एक लंब पड़ता है यहाँ पर, ठीक है, लंब पड़ता है और इसको डिनोट कर देते हैं एन से, ठीक है, वाई एन है ना लंब, ओके। और इसके अंदर आगे क्या दिया है, आगे दिया है एक्स वाई बराबर तीस है, तो ये हमारा तीस दे रखा है, ओके। और एक्स जेड बराबर चौंतीस, ये जो पूरा है आपका, ये वाली पूरी, ये जो पूरी है आपकी कितनी दे रखी है, ये आपकी थर्टी फोर दे रखा है, कितना, थर्टी फोर दे रखा है, ओके। अब हमें अगर आपको निकालना क्या है, वाई एन निकालना है, हमें ये जो लंब डाला गया है ना इसको निकालना है। तो लंब डाला गया उसको निकालने के लिए हमें सबसे पहले क्या निकालना पड़ेगा, ये तीसरी भुजा निकालनी पड़ेगी। तो हम देखते हैं ट्रिपलेट, ट्रिपलेट अगर आपको याद है तो आपको पता होगा तीस चौंतीस, ठीक है, आगे इसको अगर आधा करेंगे तो पंद्रह, ठीक है, सत्रह, आठ पंद्रह सत्रह, ठीक, तो ये कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारी भुजा कितनी निकल के आ गई, सोलह निकल के आ गई। ये बात क्लियर हो गई। अब इसको मिटा देते हैं, ट्रिपलेट समझाने के लिए मैंने इसे लिखा था, आप लोगों को अगर डायरेक्ट ट्रिपलेट याद होंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी। अब देखिए, अब हम क्या करेंगे, अब हम इसको करने वाले क्या है, अब इसको करने वाले हैं इसके एरिया को बराबर। सबसे पहले हम बेस ये वाला ले लेते हैं, ये वाला बेस ले लेंगे, ठीक है, वन अपॉइंट टू, ठीक है, बेस हमने ले लिया इंटू सोलह इंटू हाइट ले ली हमने थर्टी, ओके, बराबर कर दिया। अब हम कौन सा लेंगे, अब हम ये वाला बेस लेंगे, एक्स जेड वाला बेस लेंगे, वन अपॉइंट टू, बेस कितना हो जाएगा हमारे पास थर्टी फोर, ओके, और हाइट कितनी हो जाएगी वाई एन, हमें पता नहीं है, ओके। आगे हम अगर इसको सॉल्व करेंगे तो सबसे पहले इसको काट लेते हैं, one upon two one upon two cut जाएगा, ठीक है, यहाँ पर बचेगा आपका सोलह इंटू तीस बटे चौंतीस बराबर आपका वाई एन, ओके। अगर आगे इसको हम सॉल्व करेंगे सोलह तीन अड़तालीस चौंतीस, अगर हम इसको दो से काटेंगे तो ये हो जाएगा दो चार जीरो और बटे सत्रह, क्योंकि आगे नहीं कटेगा, सत्रह आपका एक प्राइम नंबर है। तो वाई एन कितना निकल के आ गया, वाई एन आपका निकल के आ गया दो सौ चालीस बटे सत्रह, जो कि आपका डी ऑप्शन में दे रखा है।
क्लियर है? आई होप ये आपको क्वेश्चन बिल्कुल क्लियरली समझ आ गया होगा। इसमें अगर कोई दिक्कत है तो मुझे बता देना कमेंट बॉक्स में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। अगला क्वेश्चन कहता है कि नौ से विभाज्य आपको पता ना लगा। सबसे पहले आपको जो है वो सात दो नौ काटना है, पाँच चार नौ काटना है, तो x प्लस वन जो है वो नौ से डिविजिबल होना चाहिए। तो x को हम क्या रख सकते हैं, x को भाई हम आठ रख सकते हैं, तभी नौ से कट जाएगा, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखो। अगला क्वेश्चन कहता है तीन संख्याएं दो और तीन पांच अनुपात में है, यदि सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या का योग अट्ठानवे सौ दे रखा है, सबसे बड़ी और सबसे छोटी पांच दो सात, सात रेशो बराबर कितना दे रखा है, अट्ठानवे सौ दे रखा है। एक रेशो का मान कितना हो जाएगा, एक रेशो का मान हो जाएगा चौदह सौ, ओके। और उसके बाद उसने बोला है तो सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या का अंतर, सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या का अंतर कितना है, तीन, तो तीन रेशो से गुणा कर देंगे, हमारा आंसर निकल के आएगा चौदह तीन बयालीस सौ, जो कि आपका बी ऑप्शन में दे रखा है। क्लियर है? अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। अगला क्वेश्चन कहता है कि किसी संख्या को क्रमिक रूप से बीस प्रतिशत, तीस प्रतिशत बढ़ाने पर बढ़ाने के बजाय बाईस प्रतिशत की कमी की जाती हो तो परिणामी मान अभीष्ट सही मान कितना होगा। बहुत सारे बच्चे इस क्वेश्चन को गलत करके आए थे। क्यों करके आए थे? क्योंकि उनको एक्चुअल में पता ही नहीं था इस क्वेश्चन के अंदर करना क्या। देखिए इसको अंदर करना क्या था, पहले हमें सौ में जो है वो बीस और तीस परसेंट की वृद्धि करनी थी और फिर हमें सौ में जो है वो क्या करना था, बाईस परसेंट की कमी करनी थी, मतलब सेवेंटी एट। अगर हम यहाँ पर बीस और तीस प्रतिशत की वृद्धि करेंगे तो ये सौ से कितना हो जाएगा, वन फिफ्टी सिक्स हो जाएगा। कैसे हो जाएगा ये बात यहाँ पर आप देख लो, ठीक है। मैंने आपको डायरेक्ट लिख दिया बीस प्लस तीस, ठीक है, प्लस तीन दूना छः, छः सौ, ठीक है, और बटे हंड्रेड। सक्सेसिव मेथड लगा रहा हूँ, तीस बीस पचास हो जाएगा, ठीक है, और प्लस यहाँ से जीरो जीरो कट जाएगा तो ये छः निकल के आ जाएगा, तो आपका कितना हो जाएगा, छब्बीस छप्पन परसेंट जो है वो इंक्रीमेंट आ जाएगा। तो सौ में छप्पन जोड़ेंगे तो एक सौ छप्पन हो जाएगा। ओके, ये बात आपको क्लियर हो गई, मैंने आपको बता दी किस तरीके से मैंने एक सौ छप्पन लिखा। अब आपको इस क्वेश्चन के अंदर बताना था कि ये जो एक सौ छप्पन का जो है वो सेवेंटी एट कितना है, बस आपको ये क्वेश्चन के अंदर बताना था। दोनों केस करने के बाद आपको ये बताना था कि 78 जो है एक सौ छप्पन का कितना है। तो भाई अगर इसकी बात करें तो ये हमारा कितना आ जाएगा, वन बाई टू से कट जाएगा इंटू हंड्रेड, आपका आंसर निकल के आ जाएगा फिफ्टी परसेंट। ओके, फिफ्टी परसेंट इसका निकल कर आंसर आ जाएगा। क्लियर है? इतना इजी क्वेश्चन था, बस आपको यहाँ पर इन दोनों का क्या निकालना था, इसका जो है पहले क्या किया, सौ से हमने वृद्धि करी, ठीक है, और फिर सौ से कमी करी, ठीक है। उसके बाद हमें पूछा गया है अभीष्ट परिणामी मान क्या हो जाएगा। ओके, पहले तो हमें एक सौ छप्पन आ गया, बाद में हमें कम करने पर एक सौ अठहत्तर आ गया, तो एक्चुअल में मान कितना निकला, पचास प्रतिशत। क्लियर है? आगे बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। अगला क्वेश्चन कहता है कि एक पुस्तक को अंकित मूल्य के आठ बटा पंद्रह पर बेचने पर बीस प्रतिशत की हानि होती है, तो पुस्तक के अंकित मूल्य और क्रय मूल्य का अनुपात बताइए। कल क्वेश्चन करवाया था, शायद पहली शिफ्ट या दूसरी शिफ्ट में क्वेश्चन डाला है मैंने, है ना, डाला क्या आया हुआ है। अगर हम बात करेंगे मार्क प्राइस का अनुपात और सेलिंग प्राइस का अनुपात कितना हो जाएगा, पंद्रह अनुपात आठ। अब ये मत पूछना कि भाई ये कैसे लिख दिया, रेगुलर बने रहा करो तो आपको पता हो जाएगा इसको कैसे लिखा गया है। ओके, सेलिंग प्राइस और सॉरी कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस का रेशियो बीस प्रतिशत की हानि मतलब पाँच से चार। अब यहाँ पर सेलिंग प्राइस सेलिंग प्राइस आपको बराबर करने पड़ेंगे। अगर इसको बराबर करना है तो इसको हम दो से गुणा कर देंगे, तो ये हमारा कितना निकल के आ जाएगा दस, और ये निकल के आ जाएगा हमारा आठ, ओके, और ये हमारा पंद्रह और आठ वैसे ही रहेगा, ओके। अब हमसे पूछा क्या गया, हमसे पूछा गया एमपी, सॉरी हमसे पूछा गया है अंकित मूल्य, मतलब एमपी का रेशो और सीपी का रेशो। एमपी हमारे पास पंद्रह दे रखा है, ओके, और सीपी हमारे पास दस दे रखा है, तो हमारा कितना हो जाएगा तीन रेशो दो हमारा आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, जो कि आपके डी ऑप्शन में दे रखा है, ओके। आगे बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ, क्लियर हो गया ये क्वेश्चन। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन कहता है कि त्रिभुज आर एस टी में भुजा एस टी पर एक बिंदु जेड है और जेड बराबर जेड टी यदि, चलिए इसको ऐसे पढ़ने से बेहतर है हम क्वेश्चन को पहले सॉल्व करते हैं, ठीक है, जो चीज़ कहा गया है वो करते हैं तो आपको क्वेश्चन समझ आएगा। चलिए ठीक है, यहाँ पर ये आपका हो गया, मैंने बना लिया एक ट्रायंगल, ठीक है। अब इसको डिनोट कर देते हैं, डिनोट करते हैं आर एस टी से, ओके। उसके बाद कहा गया कि एस टी पर एक बिंदु जेड है, तो ये हमारा बिंदु हो गया जेड, ठीक है। उसके बाद एस जेड और जेड टी बराबर हैं, तो भाई एस जेड और जेड टी हमारा बराबर है, ठीक है। तो आर जेड एस जो है वो नब्बे डिग्री है, तो यहाँ पर हम देखते हैं इसको नब्बे डिग्री, इसको लेकर आते हैं, ये हो गया आपका नब्बे डिग्री। अगर ये नब्बे डिग्री हो गया तो ये भी आपका नब्बे डिग्री हो जाएगा, है ना, हो जाएगा ना, ये बात क्लियर है आपको, ठीक है। अगर आपका आगे क्या देखा, आर एस दस सेमी दे रखा है, इसके सामने की भुजा दस सेमी है तो इसके सामने की भुजा भी दस सेमी हो जाएगी, और यही हमसे पूछा है R T upon R T का आंसर कितना है। कुछ मत अप्रोच लगाओ इसके अंदर, सिर्फ इतनी अप्रोच लगाओ कि अगर ये 90 डिग्री है तो इसके सामने की भुजा ये हो जाएगी, तो इसके सामने की भुजा ये बराबर हो जाएगी, या फिर इसको मान लो ये 90 है, 90 के सामने 10 है तो इस 90 के सामने भी 10 होगा। क्लियर है, आसान है बिल्कुल, बच्चों वाला क्वेश्चन है। और ये आपके जो दोनों ट्रायंगल हैं वो आपके बराबर हो जाएंगे ट्रायंगल, ठीक है। ये जैसे ही मीडियन पड़ती है वो दो भागों में बराबर बांट देता है, ठीक है। आगे चलें अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। अगला क्वेश्चन कहता है कि x square plus y square बराबर ट्वेंटी नाइन है, तो एक्स माइनस वाई बराबर तीन है, तो फोर एक्स वाई का मान बताइए। तो यहाँ पर simple x minus y whole square का फॉर्मूला लगाना था। क्या लगाना था? फॉर्मूला लगाना था। तो x square plus y square minus two x y, ठीक। हमने यहाँ पर एक्स माइनस वाई की वैल्यू रखी, तीन तीन नौ हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आपका x square plus y square दे रखा है ट्वेंटी नाइन, ओके, और माइनस टू एक्स वाई।
अगर हम इसको उधर लेके जाएंगे और नौ को इधर लेकर आएंगे तो क्या हो जाएगा, टू एक्स वाई बराबर उनतीस में से नौ जाएगा बीस हो जाएगा। और अगर इसको दो एक्स वाई को हम चार एक्स वाई बनाएंगे तो उधर भी हम दो का गुणा कर देंगे तो इधर चालीस हो जाएगा। तो राइट आंसर आपका क्या निकल के आ जाएगा, आपका फोर्टी बिल्कुल सही निकल के आ जाएगा, फोर एक्स वाई का मान। ओके, क्लियर हो गया। आगे बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है कि दो ट्रेनें, दो ट्रेन एक 125 मीटर दूसरी 375 मीटर लंबी है, समांतर पटरियों पर विपरीत दिशा में चल रही हैं तो क्रमशः इक्यासी किलोमीटर प्रति घंटा और तिरसठ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही हो, तो, तो उन्हें एक दूसरे को पार करने में कितना समय लगेगा। जब भी आपकी विपरीत ट्रेनें चल रही हो तो हमेशा याद रखो, ठीक है, ट्रेन वन की लंबाई प्लस ट्रेन दूसरी की लंबाई बराबर यहाँ पर पहली ट्रेन की स्पीड प्लस दूसरी ट्रेन की स्पीड, ठीक है, इंटू हमारा कितना हो जाएगा टाइम। ओके, ये ब्रैकेट में आ जाएगा, ये बात आपको पता है। तो हम वही चीज़ यहाँ पर लगा लेते हैं, 375 में 125 को जोड़ेंगे तो 500 हो जाएगा, ठीक है, डिवाइड बाई स्पीड आ जाएगी तभी आपका टाइम लगेगा। स्पीड कितनी है तिरसठ, आपकी हो जाएगी फोर आठ छः चौदह, एक सौ चवालीस है ना, आठ छः चौदह। और ये हमारा क्या निकल के आ गया, ये हमारा टाइम निकल के आया, लेकिन अभी नहीं निकल के आया, अभी तो ये आपका मीटर में दे रखा और 144 आपका किलोमीटर प्रति घंटा है, तो इसको हम कितने से गुणा करेंगे, पाँच बटा अठारह से। पाँच जब अठारह नीचे आएगा तो ये अठारह ऊपर आ जाएगा, है ना, क्लियर है। अब अगर इसको हम काटें तो पाँच से इसको काटेंगे तो ये सौ हो जाएगा। ओके, अगर इसको नौ दूनी अठारह काटेंगे तो ये नौ एकम नौ, नौ छः चौवन। ओके, दो से इसको काट लेंगे ये हो जाएगा आठ, ठीक है, और आगे आ गया सौ बटे आठ। सौ बटे आठ कितना होता है, डायरेक्ट आपको पता होना चाहिए साढ़े बारह। ओके, तो साढ़े बारह सेकेंड जो है आपका क्या लगेगा, टाइम लगेगा। तो राइट आंसर आपका ये हो जाएगा सी। क्लियर है। आगे बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, थोड़ा राइटिंग का आपको इश्यू देखना, देखने को फेस करना, करना पड़ेगा, अदरवाइज सब कुछ बेस्ट चल रहा है, अच्छे से कॉन्सेप्ट समझा रहा हूँ, बिल्कुल क्लियर करता हुआ चल रहा हूँ। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, ए की power four plus one upon A की पावर नाइन्टी फोर दे रखा है। तो जैसा कि मैंने आपको पहली वीडियोस में बताया कि जब भी आपको एक्स की पावर फोर से एक्स की power two plus one upon x की पावर टू पे जाना हो, आपको क्या करना पड़ेगा, इसमें दो जोड़ना पड़ेगा। ये कितना हो जाएगा, वन नाइन्टी सिक्स हो जाएगा, और इसको आपको क्या लेना पड़ेगा, इसका आप अंडर रूट ले लो, तो ये कितना निकल के आ जाएगा, ये निकल के आ जाएगा आपका चौदह। ठीक है, अब आप अगर जाएंगे x plus one upon x पे जाएंगे, ठीक है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसमें दो जोड़ना पड़ेगा, ये बन जाएगा सोलह, और सोलह का ले लीजिए अंडर रूट, तो ये आपको कितना हो जाएगा, चार निकल के आ जाएगा। ठीक है, और ये एक्चुअल में क्या दे रखा है, सबसे बड़ी बात ये एक्चुअल में क्या दे रखा है, बहुत बच्चे नहीं समझ पाते हैं। अगर हम ए की पावर सिक्स में ए क्यूब का जो है वो डिवाइड कर देंगे तो हमारा क्या निकल के आ जाएगा, A cube plus one upon A cube निकल के आ जाएगा। ओके, और इसका फॉर्मूला क्या होता है, P cube minus three P, ये बात आपको पता है ना। अब यहाँ पर हम वैल्यू पुट कर देंगे, ए क्यूब मतलब चार चौकू सोलह चौकू चौसठ, ओके, माइनस चार तीन बारह।
ठीक है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका 52 बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, 52 इसका सही जवाब आ जाएगा। चौसठ में, चौसठ में से 12 जाएगा तो बावन इसका सही जवाब हो जाएगा। क्लियर है? अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। अगला क्वेश्चन जो है आपका वृत्त से रिलेटेड क्वेश्चन है। ओके, इस वृत्त से रिलेटेड क्वेश्चन कहता है कि दो केंद्र वृत्तों की त्रिज्या एक्स सेमी और 26 सेमी है, पी और एस बड़े वृत्त पर बिंदु है और क्यू आर छोटे वृत्त पर बिंदु है, तो पी क्यू आर एस एक सीधी रेखा है, क्यू आर 40 सेंटीमीटर, पी एस 48 सेंटीमीटर, तो एक्स का मान बताइए। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन। इस क्वेश्चन को करने से पहले हम क्या लेते हैं, हम सर्कल्स लेते हैं। डिटेल में थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन ये क्वेश्चन आपको बिल्कुल मैं क्लियर कर दूंगा। ओके, चलो ये हमने ले लिया, थोड़ा बड़ा करके लेते हैं ताकि आपको क्लियर हो जाए। ये बड़ा सर्कल ले लिया, उसके बाद इसी में हमने क्या किया, एक सॉरी हमने छोटा वाला सर्कल ले लिया, थोड़ा सा छोटा करते हैं। क्लियर है? अब इन दोनों का जो है वो सेंटर हमारा कहाँ पर है, ये सेंटर है। इतनी बात क्लियर है आप सभी को? आगे देखिए क्या कहा गया है कि एक की त्रिज्या x है और दूसरे की 26 है, मतलब बड़े वाले की क्या है, बड़े वाले की 26 होगी। P और S जो है वो बड़े वृत्त पर बिंदु है, P और S बड़े वृत्त पर बिंदु है। हमने बोला P और S, डिनोट करते चलिए, P और S, P और S बड़े वृत्त पर बिंदु है और Q R छोटे वृत्त पर है। हमने माना Q और R जो है छोटे वृत्त पर है, चलो Q और R छोटे पर है। क्लियर है बात? अब देखिए यहाँ पर क्या चीज़ है। अब यहाँ पर कहा गया कि पी क्यू आर एस एक सीधी रेखा में, हमने क्या किया, एक सीधी रेखा ले ली, यहाँ से हमने एक सीधी रेखा ले ली, तो मिला दिया आपस में। ओके, मिला दिया। अब देखिए यहाँ पर क्या करना है, जैसा कि आप सभी को पता है कि पहले उसने बोला था कि बड़े वाले की त्रिज्या कितनी है, बड़े वाले की त्रिज्या 29 है, तो हम यहाँ पर डिनोट कर देते हैं 29, ओके सॉरी 26 है, 26 है। ओके, ये बात क्लियर हो गई। अगर हम यहाँ से ये सीधी रेखा डालें तो ये बराबर भागों में ये बांट देता है ना। चलिए ये बात क्लियर है। अब देखिए यहाँ पर आपको डिनोशन में दे रखा है कि क्यू आर कितना देखा, क्यू आर चालीस दे रखा है, तो आपका ये कितना हो जाएगा, ये आपका बीस हो जाएगा और ये भी आपका बीस हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद पी एस अड़तालीस दे रखा है, अगर पी एस अड़तालीस दे रखा है तो हम यहाँ पर कहेंगे कि यहाँ से लेकर यहाँ तक आपका कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा ट्वेंटी फोर। ये बात क्लियर है। अब हमें निकालना क्या है, हमें तो एक्स निकालना है, छोटी वाली त्रिज्या निकालनी थी ना, कौन सी त्रिज्या निकालनी थी हमें, तो छोटी वाली त्रिज्या निकालनी थी, ये वाली रेड वाली त्रिज्या निकालनी थी। ठीक है, तो सबसे पहले हम इसको डिनोट कर देते हैं। अगर मैं इसको मान लूँ आपका, क्या मान लूँ इसको, इसको मान लेता हूँ ए मान लूँ, ओके, और इसको ओ मान लूँ, ठीक है। तो O P A, O P A triangle में आपको ट्रिपलेट नजर आ रहा होगा 26 और 24, 26 और 24 ट्रिपलेट, एक देखिए 26 और 24, 26 कितना हो जाएगा 13 और यहाँ पर 24 12, 5 12 13, 5 तो 10 ट्रिपलेट आपका हो गया। तो ये आपका जो ओ ए है कितना निकल के आ गया, 10 निकल के आ गया। ये बात आपको क्लियर हो गई, 10 निकल के आ गया ट्रिपलेट, इसीलिए कहता हूँ कितने इंपॉर्टेंट है। देखिए 2 मिनट में आपका ये ओ ए निकाल के दे दिया, ठीक है। अब हम कौन से ट्रायंगल में जाएंगे, हम ट्रायंगल में जाएंगे ओ क्यू ए में। ओ क्यू में ट्रिपलेट सॉरी पाइथागोरस प्रमेय से हम ये वाली जो है वो क्यू ए को निकाल लेंगे और यही हमें बतानी है, ठीक है। तो पाइथागोरस प्रमेय के द्वारा क्यू ए को अगर निकालना है तो हम क्या करेंगे, दस दहम सौ प्लस आपका हो जाएगा बीस बीस में चार सौ, ठीक है, अंडर रूट में आपका आ जाएगा पाँच सौ। पाँच सौ को अगर खोलेंगे दस दहम सौ पचे पाँच सौ, ओके, दस रूट पाँच, यही आपका क्या हो जाएगा, दस रूट पाँच आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। क्लियर है? बिल्कुल आसानी से मैंने इस क्वेश्चन को क्लियर कर दिया है। I hope ये क्वेश्चन आपको भी क्लियर हो गया होगा। कोई अगर डाउट है तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि सर दिक्कत कहां पर आपको देखने को मिल रही है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कहता है कि सभी स्कूलों डी में भाग लेने वाली खिलाड़ियों की कुल संख्या सभी स्कूलों से ई में भाग लेने वाले खिलाड़ियों की कुल संख्या का कितना प्रतिशत है। देखिए यहाँ पर आपको जो है वो कैलकुलेशन करनी पड़ेगी और कैलकुलेशन करके सिंपल आपको उसका परसेंट निकालना है। तो इस ये आपको होमवर्क में दे रहा हूँ क्वेश्चन, सिर्फ इसके अंदर कुछ नहीं करना है। इसके अंदर जो है वो सबसे पहले डार्क ग्रीन सॉरी डार्क वाले जोड़ करके और उसके बाद जो है ई वाले इसको जोड़ करके उनका जो है वो परसेंट निकालना है। तो बिल्कुल ईजी क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को I hope कर लेंगे, है ना, ये भी आसान क्वेश्चन है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करेंगे इसकी, नीचे दिए गए दंड आलेख में 5 महीने में दो दुकानदार एस वन एस टू द्वारा बेची गई पुस्तकों की संख्या को दर्शाया गया है और जे वन जे टू। देखिए ये क्वेश्चन तो आपको एक बार नहीं, मैंने कई बार करवा दिया है, तो यार इस क्वेश्चन को भी करवाने की वैसे मुझे नहीं लगता आपको जरूरत पड़ेगी, है ना। ये क्वेश्चन भी आप जो है वो होमवर्क में कर लेंगे अच्छे से, क्योंकि इनका क्या निकालना, पहले में जो है वो दोनों का क्या निकालना है, कुल निकालना है, एस वन एस टू का टोटल निकालना है। उसके बाद क्या निकालना है, 5 महीने में बेची गई पुस्तकों की कुल संख्या, उसके बाद एस वन की 5 महीनों में निकालना है और उसके बाद उनको जोड़ देना है। तो यार बच्चों वाला क्वेश्चन है, ये भी आपका होमवर्क में क्वेश्चन हो गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन इसका आंसर दे रखा है, ठीक है, यहाँ पर उसकी आंसर शीट दे रखी है। ये क्वेश्चन जो है आपको पीडीएफ में मिल जाएगा, अदरवाइज आप लोग स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा, ठीक है, और इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। तो आज के हमने 25 क्वेश्चंस को बेहतरीन क्लास के साथ हमने सॉल्व कर लिया है, बेस्ट अप्रोच के साथ। आशा करता हूँ ये क्लास पूरी आपको समझ आई होगी और जो भी बच्चे यहाँ तक बने रहे हैं उन सभी से निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो और जो भी अप्रोचेस, जो भी मेथड्स आपको समझ नहीं आ रहे हैं वो मुझे आकर कमेंट बॉक्स में बताओ कि सर इस क्वेश्चन की ये अप्रोच मुझे समझ नहीं आई है। ओके, तो आज के लिए इतना ही, thank you. मिलते हैं कल की क्लास में एक नए शिफ्ट के साथ। ओके।